अगर हम आज कुछ पढ़ने वाले नहीं है नहीं हमारे यह पूरा बोर्ड है जो आज हमारा पूरा ब्लेंक है क्योंकि हम आज कुछ पढ़ने वाली नहीं है आज हम कुछ बात करेंगे कुछ अब किस टॉपिक पर बात करेंगे को कोई टॉपिक ही नहीं आज हम कुछ फालतो बात करते हैं ठीक है अब यह जो आज हम जो बात करने वाले हैं आप लोगो तो पहले पता चली गया हुआ हम फालतो बात करने वाले आज हैं अब फालतो बात बकवास करें क्या करते, अब ये डिपेंट करते हैं, हम क्या क्या बात करते! मैंने कुछ सोच नहीं रखा, किस चीज़ सा इस पर बात क्या पर करla नहींए? ठीक है. आज का होता है? हमारा आजका देखिए देखो! मैं बहुत सारा अब्जर्वेशन करने के बाद ठीक है ये वीडियो बना रहा हूं ठीक है इसलिए पहली कह रहा हूं इस वीडियो को ना सुर्वात से अंतक पूरा देखना ठीक है एक एक पॉइंट को ध्यान से सुरना ठीक है देखो इस पॉइंट को अगर सुनोगे न यह चीजे मेरी एक एक जो बाते हैं जो हैं सुनोग क्या करें वह खुद भी अब खुद ही नहीं करना चाहता कुछ तो हम क्या कर सकते हैं ठीक है भगवान भी कुछ उसके अभल नहीं कर सकता फिर। अब मैं ऐसा क्यों बोला हूँ आज मैं यह क्यों रिखा हूं आज क्या जो अपने ठर्मनेल या हमारे पास इस डिस्क्विशन या जो बनी यह फूंपर्वाश उन लोग को लगने वाला यानी स्टुठेंट्स को लुटनलगने वाला जिंका पढ़ाय में का एक यह फ्रम भी है किसी का है एक 2 परसेंट ठीक है कोई जिक्णा है झीसका बिल्कुली ध्यान नहीं है उनके लिए मिली हो मैं ऐसी बाते क्यों कर रहा हूं ठीक है क्योंकि मेरे पास भी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं ठीक है मैंने उनमें यह अब्जर्व किया है ध्यान से पता नहीं वह उनको यह पढ़ाय से इतना दूर क्यों भागते हैं यह तो सबसे पहली बाद यह समझ नहीं आता कि वह पढ यहां तक कि उनकी जीरो है पूरा का पूरा सेलफ एस्टडी जीरो है सचाए बता रहा है अब देखो अगर कोई स्टूएंट्स के लिए वीडियो में अगर कोई सुन रहा हो ना तो एक चीद ध्यान रखना अगर तुम कहीं भी किसी भी स्कूल में कितने भी अच्छे हो जब तक तुम खुद नहीं पढ़ने वालों नहीं तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला यह मैं गयांटी के साथ क्या देता हूं क्यों ऐसा कह रहा हूं है पता चल जाएगा अब मैं जनरली यह अभी जो बात करने वालों मैं जनरली 9 10 11 12 और कुछ हमारे नीट के भी स्टुडेंट्स हैं और जैए के भी स्टुडेंट्स हैं अब इन सब के एक्जाम की बात कर लें तो यह भी दिसंबर चल लाए ठीक है कुछ दिन वाद आ जैगा दिसंबर फिर जनृवरी फिर मार्ज ठीक है और फिर फृड फीरवरी से बोर्ड एग्जामें स्टार्ट हो झाते है 23 की और 24 फ रवरी में जनृवरी में ही 2 फिर अपरैल में हुनके ठीख है पिर मही में इhit किसके नीट के एक्जाम है सबका डे इसम्नीट की जाई की बात कर दिए फुर्दार हमारे पास और भी कुछ स्टुडेंट्स होते हैं अगर मैं कुछ स्टुडेंट्स क्लास का नाम लेना चाहूं तो मैं पास सीनियर क्लास में 8 9 10 11 12 यह सब हमारे पास हो जाते क्लास यहां था कि 7 के इंक्लूर्ड बच्चे को सिक्स्थ भी विच्छे फिलार हम 6 7 को छोड़ भी थे तो हमारे पास आठी वी क्लास से बच्चे बाइवी क्लास तक यानि की नीट और जाई के भी आ जाते इन लोगों में क्या चीज दिक्कत आती है सबसे पहले बताता था कि फिलार नहीं देंट जो स्कूल वाली लाइफ जो होती है स्कूल के स्ट्वेंट्स की बात करते हैं अभी स्कूल वाले स्ट्वेंट्स जो होते हैं उनमें दिक्कत क्या होती है कि वह ढूंडते बहुत अच्छा कोचिंग है ठीक है बहुत अच्छे जगा जाएंगे ढू तो दोस्तों के साथ क्या होता है टाइम पास करना यानि फाल्दों के बकवास करना ये सब चीज़े होती है ठीक है तो ये सब चीज़े होती है अब फाल्दों बकवास मतलब आप समझदार हो तो खुछ समझाओ कि क्या फाल्दों बकवास होती होगी कोई किसी को गाली से यह कोई भी उनसे बारा उनको कुछ समझा रहा है या उनको पढ़ने के लिए क्या रहा है तो उनको फालतों बखवासी लगता है वह उनको सच्चाए बता रहा हूं एक कैंसे रहें, आहिए पहली भी बता चुक है हुँ है यह जों हमारे पास हमारे से बात करोंगा रहा है 19 साल तक कि हमारे पास age के चाहे वो boys हूं चाहे वो boys हूं या girls हूं ठीक है कोई भी हो दोनों का तो यही बुरा हाली है बहुत बुरा हाल है देखो ऐसे नहीं कहारो मैं 12 से 19 साल के age के सारे बच्चे खराब होते ठीक है अधि हमारे पास बच्चे बहुत अच्छे भी होते हैं ठीक है जनरली उसे टेस्ट लो तो ठीक है regular टेस्ट देते हैं सब कुछ पढ़ते भी है प्रपर नोट सुनाते हैं समझते भी हैं कोशन भी पूट अप करते हैं हर चीज एक अच्छे से करते हैं जो पढ़ने वाले उठाओ मेरे को खुद समझने आ रहा है मैं इतना चीज जारा चीज अब्जार्व कर लिया है ना मैं खुद कंफ्यूज हो रहा हूं लेकिन मैं एक एक चीज करके समझाने वाला हूं आप यह चीज ना आप समझ जाना ठीक पहली कहा रहा हूं अब रिक्वेस्ट मालों कु これ हो यह थे टेंत के स्टुडंट है आम अपस का सटुडंट है ठीक है यह त्वर सिंसी नहीं फोन यह थे मेरघ पास स्टूद्न्स होते हैं वह प्रक्रीज में एंटर कर रहे होते हैं ना थो यह थो कि पुढ़ देख रहा हूं गम घ्रूस तासकर थोड़ा एक्टिव हो गई पढ़ने पढ़ती ध्यान देती है ठीक है अब ऐसे मत कहना कि मैं गल्स की तारिफ करां ऑँ बॉइस की तारिफ नह मैं किसी के साथ भेदभाव नहीं कर रहा हूं तो जलो हम दुनों की बात कर रहें ठीक है कि यह बच्चे जो हों देना आप मैंने क्लास में जनरली देखा है ऑफ-लैन में कि बच्चे का पढ़ने पर ध्यान नहीं होता है मदब मैंने मदब नोट्स लिखवा दिया ठीक है उन सबसे बरा दिक्कत है कि स्टूद्स जाहें तर टेस्ट से भागते हैं submitted submitted to heaven इतो है जो गलती करना है तो महमारे इंग्जाम इसे पहले जो होते हैं तृम्हारे स्कूल में होते हैं या तूश्य में होते हैं ऊचेस्ट पे जतना गलती करना कि त्मौह घलती नहीं करना है लेकिने तुम उसी स हाग के आ'll तेस्ट में जाया तर जो को तिक आनल कोशन पूख जाता है या एंधोंक these तो टेस्ट से जनरली भागना नहीं है, चाहे टेस्ट में तुम्हारे कितने ही माकसा हैं, लेकिन टेस्ट देना चाहिए, कुछ पढ़ के देना चाहिए, ऐसे नहीं कि बिना पढ़े मुझ उठा के अराम से आगे, हाँ जी सर टेस्ट देदीजे, हम तो दे देते हैं, फॉर् हाँ गया है, हर जी एक चीज का रिजनलत है, कोई बच्चा पढ़ेगा नहीं, तो उसको कुछ नहीं पता चलेगा, लेकिन अगर बच्चा पढ़ के दे रहा है टेस्ट, अगर माकस उसके कम भी आ रहे हैं, लेकिन उसको फिर भी कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, सबसे कि सबसे पहले अपने गलती से कुछ तो सीखेगा, कि हम मैंने अगर मान लो ही कुछ सन एक्जाम में आ जाता है, ठीक है, तो उसको याद रहेगा, कि हम ये मेरा कुछ सन जो है न, ये टेस्ट में आया था, ठीक है, तो ये कुछ सन में मैंने गलती की थी, उस कुछ सन को क्य क्या करें तियार कर लेगा अच्छा साथ वह इस नकार एंसर क्या कर गए एक्जाम में सभी कर एगा यह नि फर्स्ट ताम उसने गलती कि सेकंड नहीं कि तो तो क्या हुआ है यह सीखने को मिला ऐ लेकि जंडरली स्टोट सीखते ही ने इससे अजए ऑफ लोagnik crater दिया जाता है तुम को किस लिए दिया जाते कुछ सीखो तुम्हारे प्रक्टिस लिए जाता है कि पढ़ने का तरीका ही नी जानते हैं सबसे पहली बत पढ़े से दूर वाक्त एक तरह से फॉरमल टीए निकि अगर कोचिंग में जा रहे हैं या स्कूल जा रहे हैं तो दोस्ती यारी निवहाने के लिए जा रहे हैं ऐसा लगता है उनको ठीक है दोस्ती यारी निवहाने के लिए जा रहे हैं ठीक है जाहे वह गल्स हो या बॉइस हो मतलब फ्रेंड के फ्रेंड सरकल उनका बना लिते हैं अप पढ़ा है अपनी जगए तो इस चीज़ को आप लोगों को भी तो समझना है जो पच्छे नहीं पढ़ते हैं ध्यान नहीं देते हैं देखो नाइन्थ मेली मैं एर्थ क्लास से मेली में प्रेसर दाता हूं मेली स्टुएंट्स पे क्यों कि हाई स्कूल पॉर्शन हो जाता हैं अब यहां से तुममारे करियर का life का decisions यह से उरृँ बोलना ऐसा मैं अगर तुम अभी महनत्रूंध करोगे ना तुम्हारा लाएफ ना पूरा बतारह हो मैं वड़ नहीं बोल नहीं बोलना चाहिब पूरी लाइफ आपारी जण्ड हो जाएए मतारो सच क्यों तो तुम्हाई पूरी की पूरी लाइफ तुम अपने मदब खुद करें यह वह कहा होता है ना अपनी पैर पर कुलावरी तुम खूद मार हो यानि अपनी जिंद्गी तुम भरवात करोगी तुम्हें अभी नहीं पता चला पास साल बात तुम्हें पता चल जाएगा ज hypoc एक चीज और मα्मी के शसान हुआ कमाने का हजारिह करता है कैसे कमा पैसे इज्जत से भी कमाए करता है मझदूरी करके भी जड़ें लगा कि आज सबसे पहली बात माना कि हर एक फिल्ट में चाहिए UPSC में हो SSC में हो बैंकिंग हो रेलवे हो मेडिकल हो जैई हो किसी भी फिल्ट में जाओ कॉम बहुत है लाखों के संख्या में हमारे पास फॉर्म भरे जाते हैं एक्जाम से लिए उसमें से सेलेक्ट होते हैं हजार में बच्चे सेलेक्ट होते हैं तिक्कत तो है क्या करें लेकिंद पढ़ना तो है हमें ऐसा नहीं है कि हमारे पास अगर जॉब नहीं है मलब यह हम पढ़ लिक के कुछ नहीं कर सकते दिए नहीं कि हम नहीं पढ़ेंगे पढ़ लिक के भी यही करना है पढ़ लिके बहुत सारे चीज़े हो सकती है तुम्हारे पर स्कील होनी चाहिए मंदब कुछ यान हो जाने चाहिए एक चीज या दखना एक्जाम में पास होने के लिए मत पढ़ो यार मत पढ़ो मैं सचाहे होता रहा हूँ जर्नेली स्टुएंट्स में आते हैं मैं देखता सबसे पहले अपने दिमाग से निकालो कि हमारा जो एक्जाम में आएगा मैं वहीं पढ़ोंगा और यह चीज को निकालो तुम्हार नॉलेज के लिए पढ़ो कम से हम तैंथ क्लास तक तो हर एक चीज पढ़ना ही पढ़ता है सबको को यह स्टुएंट आता है सार मेरा मैं मेरे मिल्कुल मन नहीं लग रहा मैं बता हूं कि ट्विशन छोड़ देता करो तुम्हें समझ क्यों नहीं आता तुमने एक कभी एस्ट्विशन यह नहीं सोचता कि उसे कहां दिक्कत है वह अपनी कमी नहीं ढूंदता पाता कुछ दून लेते हैं और सही हो जाते कर लेते अपने आपको लेकिन जातर स्टुएंट कर आता है अपने कमी नहीं अगर टीचर आपको समझा रहा है हर एक चीज करवा रहा है आप खुद ही घर पे जाके महनत नहीं कर रहो अगर तुम्हारा एक घंटे का भी नहीं तो फैदे क्या तुम्हारे पढ़ने का अगर पढ़ने क्या है अगर सूच रहे होगे तो देखो सीधी बात अगर मैं कहो न ऐसे पढ़ाई मत करो ऐसे पढ़ाई करने से अच्छा पढ़ाई छोड़ दो तुम क्योंकि अपने पेंट्स कर तो मतलब अपनी मम्मी पापा को तो पैसा बरबात कर रहे है तो किसे ठी अगर तुम्हारे पैसा बचा ले तो उनके बुढ़ाबे में कुछ काम आजाएगो करके अगर तुम्हें मान लो पर मंत एक सब्सक्राइब दे रहे हैं यहीं वह एक पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं कि आगे जाके तुम्हारी लाइफ अच्छी हो जाए हर एक पैनेर्ट जो होता है नहीं चाहता है कि उसका जो बच्छा जो है उन्होंने जितनी कस्ट ़ड़ी लाइफ जी है न यहीं उन्होंने कितना कस्ट जेर आए उन्होंने पढ़ाइं नहीं कि है तो कम इसमें उनके बच्छे पढ़ ली के कुछ बन जाए जिन्दिक Old करकऊ रहो है तंसी अपने कि कुछो कर क्या रहो कि को ब्रब्रब्रबद करो अपनी devastating है घसे खेल रहो हैं से ब्रहुल क्या है रही है एपनी जिन्ति की र सब्च्राइब लोगए साहत है रीडों कसी तुह को में पास कुछ एस्टुएंट्स ऐसे थे जो आये थे बहुत अच्छे थे पढ़ने में धीरे धीरे वह उनका संगत होता है ना संगत यानि दोस्ती यानि फ्रेंट सर्कल उनका ऐसा पकड़ा कि वह इतने ज्यादा बेकार होगे ना पढ़ाहे में पूछ हुई मत मैं किसी का नाम नहीं लूँगा अगर वो देखेगा यह वीडियो तो उसको पता चल जाएगा कि उसकी के वाले में बात कर रहा हुए ठीक है जनरली में सच्चा यह बता रहा है अनके घर से कॉल आता है सर आपको जो करना है करिए लेकिन इसको कुछ पनिस्मेंट दीजिए आप बड़े बच्चे होते हैं नाइन तेंथ के वाई अलेवन तेल्थ के उनको मार पीट सकते भी नहीं है खुद ही मारने में अच्छा लगता है सच्छा बता रहा है एक तो आर्टीकल नमर 17 हमारे पास ऐसे ही है कानून आ गया है मैं आर्टी चोड़ों आर्टीकल की बा सही टाइम पे सही से पढ़ोगे तो तुम्हें कोई टीचर क्यों मारेगा भाई एक तो सबसे पहले बाद आज की टाइम है बच्चों में संसकार की बहुत जादक कमी है संसकार की इतनी जादक कमी है कि पूछ होई है अब मैं उनके पेंट्स की भी कुछ गलती देना कर तो सब्सक्राइगे तो यह सरी कैसी बाद करना इसने संसकार कुछा आखेशा को बिलित जांतक हो भी कॉछ हैं तो सबसे पहले औलब पूण से से कैसी कैसे बातकर ना है छिंट कैसे बहें कर ना एक इंदी व्यक्रन में अगर कहा जाते तो मेत्र भास अभाजा होता है जो बच्छा पने माताесग पिजा से बच्चपन में जीक्ता वहीं तो मात्र भास उता है तो संस्कार कौन और मिठ वी लिइतन की वह पाज़ी आज के टायम में जनरली पर में पैंट्स चोटे बच्चों की भी बात अगर आ जाए तो देखेंगा मॉयल दे देते हैं ठीक है अगर बच्चे ने परेशान किया ले बेटा मॉयल ले जा खेल ले मदब काटून देख ले कुछ भी देख ले और आप गलत करो यार उसको मॉयल की लग जाएगी आदत लग जाएगी व तो चीज मजा देता है वो चीज सजा भी देता है यह चीज ध्यान रख लो अगर तुम्हें देखो कुछ पढ़नी रहे हो ना पढ़ने में बोलता है सर आलस बहुता है ठीक मॉर्णिंग की विजय बैच जनरली में लेता हो ना सर जल्दी खतम करवा सर छोड़ दो कोई ब सब्सक्राइब हो ता अब कर जाने हो करते हो सबसे पहले दिकत यह हो जाती है तुम्हारे स्कूल का काम जो भी काम मिलना है अगर डेली के डेली कंप्लीट करने लग जाओ ना जब भी टाइम मिलता है करो ऐसा नहीं कि पढ़ते रहना है पढ़ते रहने खिलना सब कुछ का टायम मैनेज करना चाहिए हमें ठीक है अब टीवी देखने बैठ गए भी आप तुम टीवी में कोई काटून देख रहो को मूवी देख रहो कुछ देखने बैठ गए तुमने सोचा था मैं आधे घंटे देखता दस मिर्ट अब वो आधे घंटा तुम्हारा कब 1-2 घंटा क्यों मैं कनवर्ट हो जाग नों तु तुम्हारे पास तो टाइम ही नहीं है तुम्हारे पास तो टाइम ही नहीं है वक्त किस देखो तुम्हारे पास मेली तैन्थ वाले और 12 वाले खास्तर से तुम्हारे पास time है, खुद सोच लो, विचालो, तुम्हारे December में pre-board है, अब फरवरी के meet से start है तुम्हारे board exam, थ्यादा दिमा, सूचो न, तुम्हारे पास देखो, brain सबका एक जैसा होता है, कोई genius पैदा नहीं होता है, सच्चा ही बता रहो, जो जितना hardware करता है न, उसको रिजल्ट भी उतना ही अच्छा मिलता है, सीधी, सचा ही बता रहो, अब देखो, तुम्हारी जिन्दगी, तुम्हारी खुद के हाथ में, या तो जिन्दगी सवाल लो, या तो बिगाल लो, रिचाइड क्छुद कर लो, क्या करना है, कि मेरा काम था समझाना तुम्हारे मम्मी पापा काम होता है समझाना अब सारे चीज़ तुम्हें होल्ड करना है टेस्ट दो ना टेस्ट रोगते हैं क्यों भागतेक वह कॉक्थ सभथ एक है Сघ sectors थी तो अनुद स हमें कि इस जो टीचर बना रहा है उसको भी महनत लगता है अगर ऐसा होना खाणना को कुछ टीच है तेस्ट नहीं लेते हैं कि बच्चे ने कितना पढ़ाई कितना इंप्रोब्मेंट हुआ है कुछ बच्चे तो टेस्ट से भागते हैं तेस्ट से भागते हैं जिस दिन आप टेस्ट एसाइन कर दोगे आप रख दोगे ना उस दिन बच्चे मदब कुछ बच्चे दो गायव होई जाते क्यों नहीं आए सर्फ पीट कुछ हो रहा था यहां चलेगा था मैं वहां चलेगा तो अलग बहाने होते हैं उनके यही भाने ना पास सलवाद याद करना जब चिलाते फिर होगे आलू लेलो प्याज लेलो टमाटर लेलो यह कवाड़ी वाले यह आज कल तो बैट्री वाले रिक सब हो चल ला है यह आज कल वरना बिजनस ठेला गुलगप्पे बरगर पानी पूरी चाए यह सब ज़्याद यह पढ़ना बहुत जरूरी है वि ना पढ़े कुछ नहीं होता है हमें लिट्रेसी लिट देखा जाता है भारत का तो नौर्थ आंडिया का नौर्थ इंडिया में हमारे पास जनरली कमी आते कि हम अगर बिना पढ़े ही इतना पैसा कमा सकते हैं तो हमको पढ़ने की क्या जरूते है तुमको क्या जरूते है लेकि जो पढ़ाय लिखा है कि जो एहमियत जो होती है तुम नहीं जान पाऊगे ना तुम करोरों पे कमा तो लोगे लेकिन पढ़ाय की क्या एहमियत होती है है इस पड़ाय में संसकार देता है एक वैपन का काम करते हैं कि अधर दिया जाए एक पैंतर है तो कौन जदैगा पैंजी प्रवार लोगे वाला तो एकदम केसवेस करेगा रेस्टर करेगा करेगा हां यह हमारे जान को खत्रा इंसे बचाई एग जो पढ़ा लिखानी इन इसान सब्सक्राइब यहां से नहीं यहां से नहीं यहां से स्ट्रोंग बनने के जडूंग अकल बढ़ी है जो पढ़े लिखेनी है वो देह करेंगे भाई भाई बढ़ी होती है दिमाग तो इतना छोटा होता है वह इस तो इतनी बढ़ी होती है कि देख लो कुछ पच्चे का अब एक याद आ गया कुछ बच्चे ऐसे भी है कोचिंग सेंटर में मैं स Georgetown में मेरे पास ही है में मेरे पास भी कुछ ऐसे स्ट्यरिंट गया करालो कुछ भी करlor नहीं आता Va बस वो दिखाने के लिए घर से निगलेगा टाइम पे ट्विशन के टाइम पे कि हां मैं ट्विशन जा रहा हूं ट्विशन का फीस भी लेगा जमा करेगा जिससे टीचर उसके घर पे फॉन करके ना करें हाँ जी आपका बच्चा ट्विशन नहीं आ रहा है नहीं आपकी फीज जमा हुए ठीक है इसलिए इसको फीज जमा करवा देता है कि कम से मेरे घर पर कॉल ना जाए कि टीचर भी खुश रहे हैं हम भी खुश रहे हैं ठीक है तो उनको यह बता दू कि भाई टीचर को तो ठीक है जनलीए नहीं करते लेकिन मैं ऐसे स्टोरिंटा लेकैन थे जहा तक तो नुक्सान तो मेरा होता है ठीक है अब जो पढ़ने वाले बच्चे है वह तो नहीं है उनके फैमिली के तरफ सही होता है कि हमारे बच्चों को कुछ ना कहा है आप डंडा ना मारे सीधी बात ठीक है अब कुछ पैस्ट तो कहते हैं जो खड़ना करो अब यह एक बार भी हो जाता है तो जो स्टुट्स नहीं आते टैप फीजमा करते हैं चलो उनका थैंक्यू तो है लिए आके पढ़लो नुक्सान अपना ही कर रहे हो ठीक नुक्सान अपना ही कर रहे हो अब किस तरीके से नुक्सान कर रहे हो ना अब तो अपना एक्जाम देना पता चल जा ग्राइब एक्टिव हो गया ना आलतू-फालतू की चीज़े देखते हैं आलतू-फालतू की जब बाते करते हैं वजन दर्गी इंस्टाग्राम फेस्बुक क्या मिलता है भाई स्क्रॉल करके चला के इंस्टाग्राम पर रिल देखके रिल बना के किसी के फोटो पोस्ट करक कुछ बैनिफीट है पैसे आ रहे हैं तुमको कुछ कुछ ही मतलब कि मतलब ना इंस्टाग्राम फेस्बुक यह सब नहीं चलाने चाहिए नाइन तैंथ वाली जो स्टुइंट से एक तो यह गर्ल्फ्रेंड वॉइफ्रेंड वाला जो चक्कर खेलते हैं ना एक तो मुझे इस पर हसी भी आती है ठीक है मैं क्लास्रूम मेरे ही क्लास में में जनली में देखता हूं ठीक है बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए समझ नहीं आ रहा लेकिन गल्फ नहीं चलो इसका रहने देते हैं ठीक है उना जो स्टुएंट्स हैं वो बोलेंगे सर क्या आप मदब यूट्यूब पर वीडियो होना थे तो हमारी फोल खोल देते हैं आप लोग आप मदब तो गॉल्फ्रेंट बॉयफ्रेंट का जो खेल खेल रोने तुम लोग यह खेल सफल नहीं हो तुमारा यह इस में तो सही है आगे जाके तुम्हें पस्तावों का सर पीटों के बतारो पीटे बहुत अच्छे सर थे लेकिन हमने उनकी बात आज नहीं माली है और हम क्या देख रहे हैं सर पीट रहे हैं अभी मैं कहीं जा रहा था ठीक है मैं मजाक नहीं उरा रहा है किसी का कुछ स्ट्रेंट को मैं आइडिया बता रहा हूं कि यह कैसा होता है ना पढ़ने वा हो था मैंने ध्यान से नहीं देखा क्योंकि मैं तेजी के साथ जा रहा था ठीक है तो एक दोस्तों से यार तुम क्या लूप याज बेज रहा है तूं वेल्डिंग का काम सीख उसमें पैसा बहुत है अब देखो एक दोस दूसरे दोसको सिखा भी किया रहा है क्योंकि उसी भी पढ़ ले मैं भी पढ़ लेता हूं दोना भाई अच्छा सा बिजनस करेंगे पढ़ लिके अच्छे खासी नौकरी करेंगे यूप सी की तयारी करेंगे या डॉक्टर इंजिनियर कुछ बनेंगे मतलब यस मैं आगे ही बता रहा हूं तो आज यह एडिया से यह उससे एडिया देने की जरूत नहीं पर थे कि वेल्डिंग का काम सीख लें वेल्डिंग बहुत पैसा हूं तो थमनेल जाना इसके वीडियो का ऐसा रखाए कि चलो आज कुछ फालतू बात करने में तुम लोग का इंट्रस्टी जागता अरे चलो भाई फालतू बात करने में पढ़ाय के बात में तो जूड़ने ही बनेगा लेकिन फालतू जहां बात हो रही हो नहां पे अरे देख एक इब अए मुद्ध हम भी इते हैं कर दो गड़ाये में जीरो है थीक है पड़ाय में कॉंट्विशन दोंहारा जीरो है तुम्हारी ग्रोथ तक जीरो है कर क्या रो अपने जिन्दिकी के साथ जिन्दिकी भरवाद करो तुम अगर कोई क्लास में त्वेंथ क्लास के स्ट्रूइन चनल लिए देख रहे हैं वीडियो यह द्यान रग लेना तुम अगर तैंथ में फील होते हैं तुम्हारे माक्स गंद्याते तुम्हारी बद्नामी हो गी तुम्हें कोई भी नहीं पड़ेगा से मीचाइव भी टैमे में मेहनत कर लो लेकिन तुम फेलोगे न तुम्हारे जी जदा सर पड़ेगा सीजिकर मुझा उनको सूरिभा लोगा उनको रोना भी आएगा यार हमने अपने बच्चों को इतना महनत से इतने अच्छे जगब पढ़ाया इतने अच्छे स्कूल में इतने अच्छे कोचिंग में देतनी फीज दी हमने लेकिन हमारा बच्चा सक्सिस नहीं हुआ क्या चाहते हैं तुम्हारे प्रेंट्स की बन्नामी हो कि डिसाइड कर लोगो देखो मैं काफी जादा मैं कुछ दिनों से परेसान हो गया हूं ठीक है कुछ बच्चों से मैं तभी ये वीडियो बना रहा हूं करें चाहिए कि बच्च कोई तो एसा होता है रेगुलर होता ही नहीं क्लास में सर पीट में दर्ध हो रहा था यह पीचिए अले था खाने का यह पीने का क्या में नब क्या है खाने की चीज है जो मूड के हिसाब से करोगे कि पढ़ने की जिए पाई मैं क्या बोलू बहुत सारे टॉपिक आते हैं फिर भी अगर कुछ दिक्कत हो तो कामेट सकसे नहीं भर डालो गाली दे नहीं मुझे गाली दे डालो कोई दिक्कत नहीं नेतामों का फंड़ा देखते हो क्या होता है अपना काम बनता है भार में जाए जनता शिस्टम यहीं चलता है मैं प्यूचर अगर बनाना है जिन्दिगी में कुछ सोचा है अपने सपनों को पूरा करना है ठीक है तो पढ़लो मैं यही करूँगा मेरे से जितना help हो सकता है मैं कर रहा हूँ ठीक है मैं offline में यही कह रहा हूँ online में यही कह रहा हूँ YouTube पे कि मेरे से जितना help हो सकता है ठीक है मैं phone number तक दे चुक हूँ एक video में ठीक है मैं पहली कह रहा हूँ मेरे से जितना help हो सकता है मैं करूँ किसी को दिक्कत हो सकता है कमेंट सक्षन में कमेंट कर देना जो भी दिक्कत है चाहिए तुम्हेरी पॉस्टिव और नेगटिव हो आई डूंट केर वाट इसे पढ़ने वाले बच्चों के साथ मैं हर में सा रहता हूं ठीक है यह जनरली जो बच्चे पढ़ रहे हैं ना उनक है कि पिदेखो अगर्वी क्या है ना इन है जो क्लास में महनत कर लोगे ना आगे वहीं तुमको मैनत कम पढ़ना पर हैं तक मिले हैं अगर मैं कहूं तो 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 यह सब एक्जांब जो होता है ना इसे निकाल पाएंगे ठीक है रिज्दिंग फिर बागी आ जाती है अलग बात है चाहे नीट की अब साइंसेट की अगर मैं अभी नीट वाले की बात नहीं करा ठीक है तो मैं जनरली में तैंध नैन तैंध वालों की ये बात कर रहा था मैं इसलिए कहूंगा रिक्वेस्ट करूंगा नैन तैंध अलेवन ताद वालों से कि भाई पढ़ लो कुछ जिन्दी में करना है तो ये बात करने से या फाल्तू कर टाइम पास करने से गेम खेलने से कुछ नहीं होने वाला है हाँ जनल एक बच चागे कहा वैं सर वे एक गेमर बना टॉफर विमार मैंने की बात है फिर समें में एस नहीं इतुम थो लेते हो लिए पढ़ने में टुम पूरे जीरो यहां क्या करना है फिर मैं पढ़ने में बैंदे में जीरो आ तो मैंने का करना है भूला कि उसने रिस्पोंस जदे नहीं दिया मत फूरी रिस्पोंस नदिया ठीक है फिर कह रहा है सर ठीक आप दूंगा पढ़ाय पर देखते हैं भी किता पढ़ाय पर ध्यान देता है लोग को सीखना है अगर टैम एसेज करना या कमेंट बोक्स में कमेंट करना मैं टैम मैनेजमेंट के ओपर भी वीडियो लेका अओंगा ठीक है बताओंगा कि टैम मैनेज कैसे करना चाहिए स्कूल के हिसाब से सुभक मैं यह स्कूल के हिसाब से और छेइन की बात करों थेकफे नीट अग्जाम की और जई की डिरी मिन्स की 250 में दो देने वाले स्टुडेंट्स है कि एंटी आउगनाईज कर वाता है तुम लोग एक चीज़ ध्यान रखना कि तुम लोग के पिछ्ट्वजा तेश का है जो लिस्ट देख लेना कितने स्ट्रेंट्स ने फॉर्म भरे थे नीट के कि एक लाग के करी फॉर्म भरे गए थे सीट कि अतनी है एक लाग भी सीट नहीं है तो कौन से किस बच्चे का एड्मिशन होगा और सब कैटिगरी बटी भी है सी स्टी ओवी सी ठीक आर्मी कोट अलग फिर अधर फर्द पतानी कौन-कौन से कोटा हो जाता है पी डवलू डी क सी का हूं स्टी का हूं मैं तो इतना माक्स ले आऊंगा ना मेरा स्वेक्शन हो जाये अरे भीया सबसे पहले तो अपने दिमाग से यह चीज़ ही निकाल दो कि तुम आरक्षन क्याटिगरी में हो नहीं हो तो ठीक है कुछ में दी नहीं है वो तो बात की बात है सगर्णरी अपने दिमाग से जीज़ निकाल दो तो में रैंक लाना है तो में अगर िजरे नाम कमाना हूं तुम यह रैंक लेकर अने ठीक है है। है as hungry сх symbol औध निकाल दो तो क्योंगि तुम लोगों में भी और competition आने लगाए ठीक है तुम लोगकी Подशी खान से जाने लगा है ठीक है और तुम लोग तो सबसे पहले डिस के लोग इसज्री से लोग हैं एस एस टुपी व्यास बीजिस भी आर्मी कोटा गया है यह निकाल दो भाइँ कि तुम लोग का की टीक्री लग रहा है तो अपने मामी पापा के बदोलत तुम यह किसी के प्रेंट्स अर्मी में अर यार मेरा तो 300 में हो गया क्यों भाई कैसे अरे मेरा आरे मी कोटा था भाई पीड़लुडी था आरे भाई या अगर रेंक रहेगा ना तुम्हारा 650-600 अरे 650 भाई क्या किया तुन्हें कैसे पढ़ा तुम्हारे इंटर्व्यून्ट year one इंटर्व्यू लूंगा तुम्हारा ठीक है बताना मैं यह श्यान्म हमय य्श 조ंण चाहिए हमें genuine students चाहिए फिक एस्टुटेंट नहीं चाहिए हमें जो टॉप इस्टिटूस वाले फिक एस्टुटेंट्स खरी लेता हम लोग के पास पैसे नहीं हमारा बुजड़ देख लो छोटा सा बोर्ड है छोटा सा सेट अप हम वायल से रिकॉर्डिंग करते हैं मारकर है हमारे पास स्मार्ट बोर्ड भी नहीं है देख लो हम क्या ही पैसे देंगे एक हजार देने की हैज़ित नहीं हमारी के पास है सच्चा है बता रहा हूं हम खरिदते नहीं स्ट्रेंट को हम दो जैन्वन एस्ट्रेंट चाहिए है ठीक है तो नीट और जई वालों से बात यही कहूंगा कि जई का तो एक देर मेने में अभी जन्वरी में आ जाएगा और नीट वालों का तो ठीक से फिक्स है ना पांच में पांच में को फिक्स हो चुगा एक्जाम है तो देख लो टाइम मेंस करना सुरू करतो जो तुम्हारा स्ट्रॉंग सब्जेक्ट है ना उ कि नीट एक्जाम सब नीगों जाएगा तो में 12 पर पहले फोकस करना है फिर बाद में उसे नीट यह फोकस करना है हुआ था ना यह कुछ साल पहले पता नहीं मुझे याद नहीं कौन से सब में कब हुआ था एक जन्य का ऐसे हुआ था कि उसने जई मेंज करेक कर लिया जई मेंज कर लिया आइधिंग एडवांस भी क्रेक हो गया था उसके फीजिक्स में मार्स कम आ रहे थे तेस नमर यह थे तो तेस नमर यह निए फेली है ना एक सब्सक्राइब चेकिंग हुआ प्रैक्टिकल के म होने के बाद ही पता चला कि उसके एक मार्स तक नहीं बढ़े तेसी नमर रहने चाहिए तो फेल तो मंदब फेल अब बोर्ड एक्जाम में 12 में फेल तो क्या हो जाएगा आइटी में कॉलेज में एडिविशन हो जाएगा बिल्कुल नहीं होने वाला अब सबस्वेले बोर्ड एक्जाम पर फोकस कर लो फुर्दर बाद में इस पर देना वर एक्जाम में फेल हो जाओगे ना तो फिर तो क्या ही मदब क्या क्या फैदा हुआ उस तुम्हारे जई मेंस या नीट किलियर करने का अब दोनों की त्यारी अगर करते देखो तुम लोगों ना पीएजडी नहीं करना है पीएजडी हमारे लिए छोड़ दो ठीक है हम लोग कर लेंगे नहीं में करें तो पर दिखते हैं तुम लोग ना एक सीट चाहिए सेलेक्शन चाहिए वह भी अच्छे नंबर के साथ है तो 85% quota जो चलता है और इंडिया स्टेट का इस्टेट रहें कवाल होगा वह नहीं यहां पर होता है जैसे कोई देली से तो इसका 25% quota लगता है ठीक है 15% अधर स्टेट में हो जाता है तो एमस में लगता है बदर अधर मेडिकल कॉलेज में लग जाता है तो जैसे हमारे पा कोई मेडिकल कॉलेज भी मेडिकल कॉलेज हो इसके बाद हिंदु राओ का नाम च्छंच करके चानिया अगर लगी मतला होता है उसका इसका न बेनिफिट तुम्हें आगे देखना को मिल जाएगा बर तो तुम्हें पीजी जब करोगे तब बेनेफिट मिलता है उसका अच्छा है तो मैं भी दिल्ली में हूं ठीक है अगर अच्छे से त्यारी करो नीट में जई में सेलेक्शन लो डॉक्टर बनो हमसे भी मिलने आओ हम भी इंटर्व्यू लेंगे आपका और दिल्ली के अगर कोई दिक्कत आती है तो जरूर मैसेज करें कमेंट फॉक्स में मैसेज करें कौन स्निंग का फॉर्म भरतेस में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो है थिंग मुझे लगता है उसके 630 से लेके 650 से अबब था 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 मैं चाहिए ने कौन स्लिंग का फॉर्म भरने का कुछ आइडिया नहीं था उसको आउसके इस्टी टॉपमोस इंस्टीट में पढ़ा था हुआ उनकी इस्टीट वालों ने नाम रेंग ले लिया सब्सक्राइब कर दो इस्टीट में नाम नहीं आया था पता नहीं यादने मज़े सी से अब पता है कहा मिला मेडिकल कॉलेज कस्मीर में जाके मिला था मेडिकल कॉलेज सोच लो मतब इतना अच्छा मार्स लाने के बावजुद भी 650 यह 680 की करी मार्स था मुझे एक्जक् है ठीक है तो सेलेक्शन थो ले नहीं है इलान में बोड्ड एक़्जांब फोकस करना ही इदे़ हो अंच्छे मागर्स आ सके तो थे लो की पेले फीजिक्स छी बायो मैंथ यह सब है तो फीजिक्स ईस्वर्माया और इ husbands circa छी कहां स्ढ़र से ठ्दान i ठेक है तो अच्छे से पढ़ें यह बात करो तुम लोग नीट वालों जई वालों के पास और बोर्ड एक्जाम वाले तो वक्त ही कम है तुम तो खेलना भूलना भूली जाओ कम से अठ्ध गंडे तो पढ़ाही करो देख गंडे पढ़ने के लिए कहा जा रहा है तो आप लोग किताब बैठ एकर करां से इनकी हम भी पढ़ते कि आहां ममी पापा खुस होगा है मेरा बच्चा पढ़ रहा है अच्छे से देखो शेलेक्शन तो पक्का होना रे बोर्ड में न तो ठीक है कुछ बच्चे होते हैं पेट्स को धोखा देते हैं दूल जोते मैंने खादी था भी एक तैंथ-नैंथ के कुछ पता है बताने की जड़ोत है भाई वह पता है नजबानि टॉप्रेंट को टाइम द या होता है गल्ट से बिलने जाता है पता है अब वो गल्फिंड तो भाई ठीक है गल्फिंड भी लड़की का जो बाप है वो भी उसके लड़की सबसाधी उसका क्यों कब करेगा पता है उसको भी अच्छे खासी सेल ली होगी पैसे कमाएगा तो ठीक है यह चीज यहां दखना एक चीज तो भारत देश में अब क्या ही सब्सक्राइब करें तो यहां के नेता नेता लोग मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा पता चला है वीडियो पर कुछ कांड हो फिर तो नेता हुगा फंड़ा ही चलता है अपना कंबंदा भार में जानता है भारत देश में ना जितने भी बरें पैसे के लिए भूग है सब सच सब्सक्राइब हो को फिल्म एक्टर्स हो पर्मोट करें पता है अबने बच्चे तो भाई विदेश पढ़ने जा रहे हैं महां यारा लग लग टॉप क्लास के वोल्ट के इनिवर्सटी में जा रहे हैं लेकिन इधर मिस्गैड कर रहे हैं कुछ तो यह काम है न अपना काम बंदा भार में जाए जलता है जिस्टम यही चली रहा है तो वक्त कम है अपने एक्जाम की त्यारी करो कौन क्या कह रहा इस पर ध्यान मत देना सम में गिराने वाले बहुत आएंगे ठीक है सक्सेस अगर तुम कुछ तरक्की या कुछ अच्छा काम करने जा रहा है तुमारा पैर पकर की खीषने की कोसिस करेंगे तुम्हें क्योंकि वह खुदा के नहीं बढ़ सकते तो दूसरी को आगे बढ़ना देना भी नहीं चाहते ठीक है लोग कर अपनी खुसी से इतने खुस नहीं आज के टाए में जितना लोग दूसरों के खुसी से दुखी हो गए सच्छा बता रहा हूं अगर मैं आगे सक्सेस कर रहा हूं ना तो मेरे आसपास इतने मेरे रिष्टेदार हुए कुछ तो मेरे सक्सेस वो टेंपरोरी सामने में दिखाएंगे कि हम बहुत खूस हैं अंदर ये अंदर उनकी तो अच्छे से जल रही होगी मिर्च लग रही अर तक स्चानता थी कैसे कर लिया यसी तुमारे पढ़ाई के साथ तक तुम पढ़ो कि ना तो ऐसे कहे गा भए पढ़ो यह अगर तो ह 175 premi 2 अच्छा पढ़ता था दिन रात रात नतों तो आगा रहता था पढ़ता था तो सब्सक्रों शॉत पढ़ता ही नहीं था, दियावारे करता था, कैसी हो जाएगा सक्सेस? अक्चल में उनका मन भी नहीं बहुत है, तुम सक्सेस हो ठीक है? तो एक चीज और याद आया था भी, क्या याद आया था? कि हाँ, देखो, जब हम आगे बढ़ते, आगे जाते हैं, आगे तरक्की करते तो बहुत कुछ हमें बहुत लोग हमें गिराने के लिए आते हैं जब इंसान मर जाता है तो लोग कंधा देने आते तब उठाने के लिए आते हैं बता जब जिंदा रहने में नहीं उठाया लेकिन मरने के बाद लोग उसको उठाने के लिए आते हैं सोचने के बात है यह तो तो नहीं बोलूगा घड़लो थोरा ट्रहर पढ़ने वाले बच्चे बहाने नहीं बनाते मेरे बास जनरली कुछ बच्चे बहाने भूत बनाते हैं क्लासर्म में अएसे एकदम है टुकुर टुकुर देखते रहते हैं पस कुछ को से बूच लो तो आँछा ठीक है कि अभी तीचर करेंडी निकांट थे छोटे बच्चे जो आता है जनरली और युद्ध कि निकालतों जैसे मैं अगर मालनों आज वाता हूं मैं कुछ लिख रहा थेक हैं तो मैंने कुछ लिखा तो बच्चे न टीचर की गलती होगी आपसे आपको इंगलीस नहीं आती ना सर आप इंगलीस पड़ो आप अगर आपका अधर अधर से अधर आएसे नहीं बोलते यह वहता है कि टीचर को तुम सीखाने लग रहे हैं जो तुम्हारा गुरू है गुरू का तुम गुरू बनने की कोसिस कर रहे हैं यह सब संस्कार में इंक्लूड होता है देखो सच्चा बता रहा है इंसान है जब भगवान से गलती हो सकती है तो हम लोग तो फिर भी इंसान है हमसे भी हो सकता है है ठीक है संसका सीखना ना बहुत जादा जोड़ी है अपने मम्मी पापा दादा यह आप से जितने भी बढ़े हैं टीचर से कोई भी है पलट की जवाब मत दोने इसका नुक्सान आप ही को है ठीक है नुक्सान मगलब बोलो तो पाप लगेगा ऐसे वर्ड को खा जाता है यानि कि इगो की बात करो तो इगो इंसान को खा जाता है कोई चीज तुम्हें आता है नहीं तो अच्छी बात है लिखने उसको संसकार सीखो क्या सही है क्या गलत है अगर तुम्हें नहीं पता इस चीज के बारे में क्या सही है क्या गलत है तो अपने टीचर से अपने ममी पापस से पूछो क्या मैं ये कर रहा हूँ ये चीज सही होगा ये नहीं होगा कोई चीज करने से पहले बोलने से पहले दो तीन बार सोच लो गॉल्फेंट बॉइफ्रेंट का गेम मत खेलो बरबाद हो जाएगी जिन्दगी और अच्छे से महनत कर लो पहाने मत बनाओ दस तरीके के पहाने मत बनाओ पढ़ने के लिए टेस्ट होता है टेस्ट दो पढ़ाए फोकस करो रैगुलर तो उसको फट क्या हो ऐसे तुम अगर करोगे तो तुम्हारे देखना बैकलॉग रहेगा नहीं तुम्हारे सब कम हो जाएगा यह मत कहना कोईसी चीज में कि मुझे यह समझ नहीं तो मैं यह करूंगा ही नहीं इस दुनिया में कुछ चीज ऐसा नहीं कि जो इंपॉसिवल है हर एक चीज हमारे लिए पॉसिवल बस जरुवत है तो हमें में मेहनत करने की आप समय पर लाने की क्या चीज ओभाव कुछ निए इंपॉसिवल सिवल बोड़ी करता है इस पोसीवल को कि कात है ना कुछ कर ऐसा कि दूनिया बनना चाहे तेरी जासा तो कुछ हमारे पास ह जो हैं मात्मा गांदी डॉक्टर भीम्रव मेटकर भी डो दिन पहले गया हमारा आजधित स्हाविधान दीपस गया है डॉक्त भीम्रव मेटकर और भी हमारे पास बहुत बठे से नेता नेता भी कहलो उनको लीडर का लोग बहुत बने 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 पढ़े लिके विद्वान लोग थे रहिनार्ट टेगर की बात करो कितने पढ़े लिकेत हैं डवले में पढ़े देख जो ऐजू कितना इंपोरएन है तुम कहीं जाओगे पढ़े लिकें ना तो समझ दो वक्त रहते समझ दो पांस साल बाद ऐसे सर पीटने की जरूदना परेत में यह वीडियो लंबा जरूर होगा मुझे पता है कि हमारे पास मेरे घरी में रात को बना रहा हूं बाराफ पच्पन हो रहे हैं अब पता नहीं कितने दिर का वीडियो है साथ एक घंटा चारिस मिनट आदर घंटा कुछ भी हो सकते हैं लेकिन इस वीडियो को देखना जरूर पहले पूरा कुछ मैं भूलते-भूलते मैं ज्यादा बोल देता हूं जैनली क्योंकि बता है मेरे से ज्याता इंसान नफरत ही क मेरे पास आता है बैठते कुछी समझता है मैं समझाता हूं मैं अच्छे इंसान के लिए अच्छा हूं बोरे इंसान के लिए वो बुड़ा हूं ठीक है यह चीज़ आता हूं मैं किसी और को खुश करने नहीं आया हूं ठीक है बसी दीवा सच्छा बता हूं मैं को किसी और वो खुश करने से मतलब नहीं है मैं जो करने आओं मैं कर रहा हूं अब करूँगा ठीक है मैं भला करने आओं सबका अच्छा सुचता हूं मैं सोचूँगा अब सबका भला करूँगा चाहे वो अगर financial हो सके तो financial करूँगा चाहे मेरी बनाओ पढ़ाय पर धेंदो पस एक ही बहुत करूँगा कुछ दिक्कत हो तो यह फालतों का बगवास वाला वीडियो देख लेना जरूँगा फिर भी कुछ दिक्कत रह जाता है तो कमेंट करना ठीक है फालतों को बकलोल बाजी जीसे कहते हैं वो तो आपको करने मजा ही आता है थोड़ा आलस छोड़ो एस्टूडेंट लेह में आलस नहीं होने चीए सब में आती है आलस हमें भी आती है लेकिन क्या करें हमें 12 बज़े रात को एक बज़े एक बज़े हैं अगर आपको लोग वीडियो पर लाइक करो ना करो ठीक मुझे आप कोई फक्ट नहीं पड़ता है मैं सच बता रहा हूं जिसकी किस्मत च्छी होगे अब यह वीडियो न उसके आपने पहुंचाएगा ठीक है एकुष कर लूँ हए घटक इटक है मैं किस्मत ही अच्छी होगी वही यह है वीडियो देखएगा जिसको अपने जिन्दी में कुछ करना होगा जिसके सपने जिसको क THE he । तो अगर में कुछ भूल गया हुँगा तो कमेंट सेक्षण में बतादूँगा भी रभा से अप्लीन बच्चों के लिए, ईफ नहींगे हुआं अगर में सांथे बातकि 박ी क्न जिदूर रहू दूसरी दूसरों की गल्ती मत निगाल। अपनी गल्ती सुधाल हो। ठीक है। गया है। किसी के तरफ रहों कई तुम्हारी तरफ खुद होगा याद अख लेना। कि कि सब्सक्राइब तो वह अच्छी बात है हमें किसी का गल्ती यानि किसी को ड्राक्ट करना चाहिए। च्वाँ कोई चीज को हेल्प करता है प्लीज ठीख्या फ्लीज वोर्ड थेंग्योर्ड ये दो वर्ड को न अपने धिनगी में विख्ञाव डाल मालव ये कर लो पर दो अपने लिए कि कुछ समय कहल करते हैं तो टैंग्यू कुछ करते तो प्लीज no word negative words को आने मत दो ठीक है और क्या कहूंगा मैं कहने के लिए कुछ words कभी कल कम पाते हैं फिर मैं बोलते बोलते बहुत कुछ बोल गया हूँ किसी को कुछ बुरा लगा हो किसी की किसी का नाम तो ऐसे मैंने नहीं लिया है तो उसे मैं पहले हाथ जोर कहीं माफी माँग लेता हूँ पहले अगर किसी को कुछ बुरा लगा हो मेरी बात चारिए अगर ठेस लगी हो कुछ किसी के मन को, दिल को धिमाग को, किसी को जूट कितने दिन बोलोगे तुम जूट के सारे कितने दिजी होगे तुम ना पढ़के तो अपना ही नुकसान कर रहो ना अपने मम्मी पापा से, टीचर से, अपने आप से अपने आप से और भगवान से तो जूट नहीं बोल सकते ना तुम तुम्हें तो पता है ना कि तुम जूट बोल ले हो एक जूट छुपाने के लिए हमें 100 जूट बोलना पता है तो तुम्हें पता ही है सच का रास्ता बनाओ ही कहूंगा है हम बोलोगे है कि सत्य वादी राजा आई संजय से बाते कर रहे हूं उनी की जैसे मैं तो चाहता हूं आप लोग सुधर जाओ पढ़ने लिखने लग जाओ आप पढ़ोगे तो हमें भी बेनिफिट होता है कि हां भाई एक संजय तुम ही कहोगे एक संजय नम के सर्व थे जिन से हम पढ़े उन्हेंने हमें समझाय है सहीड डैक संधियानों ने तभी हम इस मु भी संजय सर्व जा रहे हैं रास्ते में मिल गए पहचानते होंगे क्या बता कुछ रोख के पूछ ले तो क्या कहूंगा मैं तो मुन नी खूआ के चले जाओगी ना साथ में बायो भी ठीक ठाक पढ़ा देता हूं है ठीक है अगर इस टॉपिक तो मैं फीजिक से बढ़ा सकते हैं और फीजिक कर बढ़ा सकते हैं तो यह जनरली जो हमार यह वीडियो लेक्ट्टर जो आए हमारे दो चैनल हमें जनली ठीक है एक नीट वाले स्टुडेंस के लिए टार्गेट इसो टैमी नीट प्लस बोड़ एक है टार्गेट इसो नहमी स्कूल प्लस बोड़ है तो दो रूर चैनल पर यह वीडियो है ठीक है अब जिसके पास पहुंच जाए वीडियो मैं तो इसे लाइफ चेंजिंग वीडियो समझ लोगे कुछ भी कहलो मुझे तो लगता है लाइफ चेंजिंग वीडियो है क्यों मैं बहुत कुछ बोल चुका हूं इस वीडियो में देख लो अब मैंने बहुत फालत बगवास कही है अपना टाइम वेस्ट किया है आप लोगों के इस पर डिपेंड करता है ठीक है तो ज्याजा लेंदी नहीं करूंगा इस वीडियो को और यहीं पर स्वावत करता हूं तो फिर मिलते हम किसी नए वीडियो या लेक्चर के साथ या किसी मोटिवेशनल वीडियो के साथ या किसी फालत वाले वीडियो के साथ ठीक है तब त